दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम AajKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। पिछले सोमवार को अपने देश की Supreme Court ने जमानत के मामले में, बेल के मामले में एक बहुत महत्वपूर्ण आब्जरवेशन दिया। आब्जरवेशन में सुझाव था। सुझाव किसको था? सरकार को था। सरकार को सुझाव यह था कि भारत की सरकार को बेल के बारे में एक सुस्पष्ट, ठोस और मुकम्मल किस्म का कानून बनाना चाहिए, जैसा दुनिया के कई मुल्कों में है और यूके का खास तौर पे, ब्रिटेन का खास तौर पे Supreme Court ने, माननीय Supreme Court ने जिक्र किया। Supreme Court की जो ये पीठ थी उसमें <clears throat> जस्टिस एस के कौल और एम एम सुंदरेश साहब मौजूद थे। इन दोनों लोगों ने इस मामले में काफ़ी देर तक चर्चा की। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि इस वक्त जमानत को लेकर अपने देश के न्याय क्षेत्र में, नागरिक अधिकारों के लिए काम करने वाले लोगों के सर्किल में, मीडिया में और सियासत में भी काफ़ी चर्चा है। काफ़ी चर्चा बेल को लेकर इसलिए है कि मोहम्मद जुबैर के मामले में जो आल्ट news के सह संस्थापक हैं, उनके मामले में ये देखा गया कि एक जगह जमानत मिली, दूसरी जगह नहीं और तीसरी जगह एक नया केस ठोंक दिया गया। अभी सुनवाई हो ही रही है, अभी प्रक्रिया चल ही रही है, लेकिन पुलिस ने एक दूसरे जिले में केस ठोंक दिया। हम इसके पहले भी देख चुके हैं, उत्तर प्रदेश में ही एक, एक ऐसा मसला आया कि एक सियासतदान, और संजोगवश वह भी माइनॉरिटी कम्युनिटी के थे, आजम खां, उन पर दर्जनों केसेस बारी-बारी से दर्ज किए गए। ऐसा लगता था कि शासन की इच्छा अपराध के अनुसंधान की नहीं है, उन पर लगे आरोप या उन पर लगे इल्जामात की पड़ताल या तहकीकात पर नहीं है, बल्कि उनको हर कीमत पर जेल में रखने की है। मैं किसी सियासतदान का बचाव नहीं कर रहा हूं, लेकिन एक स्थिति नजर आ रही है कि देश में अनेक जगहों पर, अनेक जगहों पर, ये केवल उत्तर प्रदेश की कहानी नहीं है, ये दिल्ली की कहानी नहीं है, ये हरियाणा की कहानी नहीं है, ये पंजाब की कहानी नहीं है, संपूर्ण देश की कहानी है लगभग। झारखंड में तो हमने देखा कि पिछली सरकार के दौर में बच्चों को जेल में रखा गया था काफी समय तक और उन पर राजद्रोह के मामले ठोंके गए थे। तो ये बताता है कि अपने देश में मानवाधिकारों की स्थिति कितनी खराब है, कानून के उल्लंघन में शासन कितना सक्रिय है, शासन की इकाइयां कितनी सक्रिय हैं, खासतौर पे पुलिस।
अब पुलिस का काम जो तहकीकात है, तहकीकात के बजाय पुलिस सीधे लोगों को पहले जेल में डालती है, इसके बाद उसको रिमांड मांगती है, इसके बाद उसको तब इसके बाद मजिस्ट्रेट के यहाँ ले जाती है। मजिस्ट्रेट के यहाँ जो प्रक्रिया पूरी करके ले जाना चाहिए सीआरपीसी 41 और 41 ए के तहत, इसको बिल्कुल इग्नोर करती है। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, माननीय Supreme Court ने भी कहा मंडे को अपने ऑब्जर्वेशन में। मजे की बात यह है। और इसके बाद फिर से जब उनको आ, आ, पुलिस रिमांड उनकी खत्म हो जाती है तो उनकी जुडिशियल रिमांड शुरू हो जाती है। यह केवल जुबैर के मामले में नहीं, ये असंख्य लोगों के मामले में ये सिलसिला चल रहा है। हमने देखा कि इसमें कितने निर्दोष किस्म के लोग इसमें फंसाए जा रहे हैं और इसमें बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं। स्टैन स्वामी का मामला तो दुनिया को आ, आ, मालूम है कि किस तरह एक बुजुर्ग व्यक्ति को जेलों में रखा गया और अंततः उनकी मौत हो गई, मुक्ति के बगैर उनकी मौत हो गई। तो दोस्तों, इसमें माननीय Supreme Court ने जो कानून बनाने की बात कही है कि कानून बनाना चाहिए अपने देश में, दोस्तों मेरा ये ऑब्जर्वेशन है कि कानून इतने ज़्यादा हैं, इतने ज़्यादा हैं कि उनकी कल्पना करना भी कठिन है कि दुनिया की किसी और डेमोक्रेसी में इतने कानून होंगे कि नहीं होंगे। ज़्यादातर हमारे कानून औपनिवेशिक दौर के हैं, बहुत सारे कानून औपनिवेशिक दौर के भी हैं और उनको हम यथातथ्य जैसे हैं वैसे ही उनको हम इनेक्ट किए जा रहे हैं। राजद्रोह का मामला, बहुत सारे ऐसे मसले हैं, कुछ को नया रूप दिया गया है। तो ये जो कानून नया बना देने से क्या कार्य संस्कृति पुलिस की बदल जाएगी? क्या शासन का नजरिया बदल जाएगा? क्या डेमोक्रेसी के प्रति कमिटमेंट बढ़ जाएगा? क्या मानवाधिकारों के बारे में उनकी संवेदनशीलता में इजाफा हो जाएगा? ये एक बड़ा सवाल है। मुझे लगता है कि माननीय Supreme Court को इस पर भी गौर करना चाहिए। और माननीय Supreme Court स्वयं कह रहा है और उन्होंने अपने ऑब्जर्वेशन में भी कोट किया, जो आमतौर पे न्याय का एक बहुत बुनियादी सिद्धांत है कि bail is rule and jail is exception. यानी बेल जो है, जमानत जो है वह नियम है, नियम होना चाहिए, और जेल जो है, जेल भेजना वह अपवाद स्वरूप होना चाहिए। लेकिन अपने देश में हो गया है ये कि जेल भेजना नियम है और जमानत मिलना एक्सेप्शन है। और दोस्तों यकीन मानिए कि अगर आप समृद्ध बहुत नहीं हैं, अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं हैं, अगर आपके पास कॉन्टेक्ट्स नहीं हैं अच्छे वकील पाने का, आपके पास इल्म नहीं है, अमीरी नहीं है, तो यकीनन बहुत साधारण से साधारण मामलों में जेल में ठूंसे जा सकते हैं और फिर बरसों बरस तक हो सकता है कि जमानत न मिले।
क्योंकि अंडर ट्रायल ही रहेंगे। और देश में अंडर ट्रायल्स यानी यानी विचाराधीन कैदी जिसको हिंदी में कहते हैं, उनकी संख्या दुनिया की किसी डेमोक्रेसी में इतनी नहीं है जितनी भारत में है। और यह रिकॉर्ड, यह आंकड़ा भी मैं अपनी ओर से नहीं कह रहा हूं। भारत की सरकार के गृह मंत्रालय के तहत जो एनसीआरबी है उसका मैं दो साल पुराना आंकड़ा आपके सामने पेश कर रहा हूं कि भारत में जो अंडर ट्रायल हैं उनकी संख्या टोटल जो कैदी हैं जेल में उनका छिहत्तर फीसदी है। यानी ये छिहत्तर फीसदी लोग जेल में नहीं जाने चाहिए थे, ये विचाराधीन कैदी हैं, ये विचार के बगैर इनको जेल में डाल दिया गया। और अनेक प्रबुद्ध कैदियों ने जो किन्हीं कारणों से जेल भेज दिए गए, बाद में जमानत पर रिहा हुए, उन्होंने अपनी किताब, अपने लेखों में भी इस बात को लिखा है कि जेल में जिन विचाराधीन कैदियों से उनकी मुलाकात हुई उनमें अनेक लोग ऐसे थे जिनको मालूम भी नहीं था कि उनका अपराध क्या है। गांव के, कस्बे के, शहर के दबंग लोगों ने उनको गिरफ्तार करवा दिया पुलिस से मिलकर, और पुलिस ने जो ड्यूटी मजिस्ट्रेट है उसके सामने अपनी ड्यूटी नहीं पूरी की, कोई तहकीकात नहीं, और police remand, police remand, judicial remand, और इस तरह से चीजें बढ़ती गईं, बढ़ती गईं, और विचाराधीन कैदी के रूप में वो बने रहे। तो दोस्तों ये जो स्थिति है ये अपने देश में भयावह स्थिति ये बन गई है इसकी। और जो मैं विचाराधीन कैदियों की बात कर रहा हूं तो जैसा मैंने पहले कहा कि जिनके पास रिसोर्सेज नहीं है, जिनके पास कॉन्टेक्ट्स नहीं है, जिनके पास पैसा नहीं है, उनकी स्थिति सबसे खराब है। अब जैसे इसी में जो रिकॉर्ड है 2020 का एनसीआरबी का, इसमें जो 76% टोटल विचाराधीन कैदी हैं जिनकी संख्या कुल मिलाकर के तीन लाख से ऊपर मानी बताई जाती है, तीन लाख से भी ऊपर, तीन लाख इकहत्तर हजार आठ सौ अड़तालीस। इसमें ट्वेंटी प्रतिशत, ट्वेंटी परसेंट मुस्लिम हैं और सेवेंटी थ्री परसेंट दलित, आदिवासी और OBC हैं। आंकड़ा आप देखिए, जिनको जमानत नहीं मिली, जो छूट नहीं पाए जेल से, उनकी संख्या तिहत्तर परसेंट है, जो दलित हैं, आदिवासी हैं या पिछड़े वर्ग के हैं, और मुस्लिम संख्या 20 परसेंट है। यानी अगर तिहत्तर परसेंट और 20 परसेंट को जोड़ दीजिए आप तो 93 परसेंट इस देश की जेलों में जो विचाराधीन कैदी हैं, जिनको जमानत नहीं मिली, जिनकी केसेस खत्म नहीं हुई, जबकि उनमें ज्यादातर की केसेस फर्जी थी, उनको फंसाया गया था, वो 93 परसेंट, सौ कैदी में तिरानवे फीसदी कैदी दलित, आदिवासी और OBC. अब आप अपनी डेमोक्रेसी की कल्पना कीजिए, कौन सी डेमोक्रेसी, किस डेमोक्रेसी की हम बात करते हैं दोस्तों? ये जो आंकड़े हैं वो बताते हैं कि न्याय लोगों के साथ नहीं हो रहा है। और माफ कीजिएगा, माननीय Supreme Court ने मंडे को और इसके पहले भी जितने ऑब्जर्वेशंस दिए हैं, कुछ फैसले भी दिए हैं पहले, उन फैसलों की रोशनी में मैं एक बात जरूर कह सकता हूं कि ये जो हालात आज बेहद खराब हो रहे हैं, पुलिस राज में कन्वर्ट होता जा रहा है पूरा देश, यह भी कोर्ट ने कह दिया। तो ये जो पुलिस राज के रूप में कन्वर्ट हो रहा होने का खतरा कोर्ट बता रहा है और होता जा रहा है, इसमें माननीय Supreme Court का, जो न्याय की सबसे ऊंची अदालत है अपने देश में, और जब कभी इस देश में शासन से, प्रशासन से लोग दुखी होते हैं, कहते हैं कि हमें कोर्ट से राहत मिलेगी, भगवान, खुदा, गॉड से पहले वो मानते हैं कि न्यायालय है, इसके बाद तो भगवान है। तो आम आदमी की न्याय में इतनी आस्था है, न्यायालय में इतनी आस्था है इस देश के, और वह न्यायालय अगर इन तमाम लोगों की आस्था का, इन लोगों की आस्था की रोशनी में अगर स्वयं इंटरवीन न करे तो कितनी गहरी निराशा उनको होगी दोस्तों। अब एक सवाल उठता है कि अगर Supreme Court आज के दौर में एक स्ट्रांग इंटरवेंशन करे, स्ट्रांग डायरेक्टिव, डायरेक्शन दे प्रशासन को, खास तौर पे पुलिस प्रशासन को, कि वो अपनी ड्यूटी सही ढंग से निभाएं। सीआरपीसी की 41 और 41 ए के तहत जो अनुपालन नहीं हो रहा है, प्रोसेस को नहीं अंजाम दिया जा रहा है, उसको पहली चीज तो फॉलो किया जाए, तहकीकात पर्याप्त की जाए, इसके बाद ही अगर स्थिति बनती है तो किसी को पुलिस रिमांड में लेने की रिक्वेस्ट को सुना जाए।
जमानत लोगों के अधिकार के तौर पे स्थापित किया जाए। किसी को भी किसी मुकदमे में फंसाया जा सकता है और अगर शासन की कोई इकाई एक ही व्यक्ति को, वह आरोपी सचमुच हो या वो निर्दोष हो, अगर उस पर एक के बाद एक के बाद एक लगातार केसेस थोप रही है, एक जगह जमानत मिली, फिर दूसरी केस, दूसरी मिली, तीसरी केस, चौथी केस, पांचवी केस, इस तरह से केसेस का, मुकदमों का, एफआईआर का अगर कारपेट बॉम्बिंग हो रही है किसी व्यक्ति के खिलाफ या किसी समूह के खिलाफ, तो समझा जा सकता है कि इरादा क्या है, उस व्यक्ति को फंसाने का है, अपराध से समाज को मुक्त कराने का इरादा तो बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों, ऐसे में मेरा ये मानना है कि कानूनों की जरूरत निश्चित रूप से समाज को है, लेकिन कानून की रखवाली करने वाली कॉन्स्टिट्यूशनल जो हमारी नैतिकता है, जो संविधान हमारा है, उसके संरक्षण की जिम्मेदारी न्यायालय की है, उसके इंटरप्रिटेशन की जिम्मेदारी न्यायालय की है कि वह संविधान के तहत, कानून के तहत लोगों को, नागरिकों को संरक्षण दे। और ये संरक्षण अगर सर्वोच्च न्यायालय या देश भर के अन्य न्यायालय नहीं दे पा रहे हैं, देने में अगर कहीं कोर कसर है, तो निश्चित रूप से ये दुर्भाग्यजनक स्थिति है। और जमानत के मामले में कम से कम देश के बड़े हिस्से को यह लगता है कि कहीं न कहीं न्यायालय की तरफ से सख्त निर्देश, डायरेक्टिव आना चाहिए, क्योंकि कल अगर कानून बन भी गया और मिजाज नहीं बदला शासन का, पुलिस का, प्रशासन का, तो फिर वही स्थितियां रहेंगी, कोई बड़ा फर्क नहीं आने वाला है। कानून अनेक अच्छे बने हैं, लेकिन उनके पालन में बिल्कुल अगर किसी का इंटरेस्ट नहीं है तो हालात बदलने वाला नहीं है। तो आज यही इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।